शरीर के तीन दोष, वात, पित्त और कफ, इनको आज हम समझेंगे वास्तु दृष्टिकोण से। कफ का संबंध घर के नॉर्थ ईस्ट जल तत्व से है। पित्त का संबंध घर के साउथ ईस्ट अग्नि से है और वात का संबंध घर के नॉर्थ वेस्ट वायव्य कोण यानी वायु से है। शरीर में कफ दोष उत्पन्न होता है अगर घर का जल तत्व और पृथ्वी तत्व इम्बैलेंस हो, असंतुलित हो, अर्थात नॉर्थ ईस्ट और साउथ वेस्ट कारण बनता है कफ दोष का। अगर हम कफ दोष के लक्षणों की बात करें तो बहुत गुस्सा आना, शारीरिक सूजन, शरीर में जलन, खट्टी डकार, मुहासे, त्वचा में रैशेज, लंग्स, ब्रोंकाइटिस, मोटापा, साइनसाइटिस, ये समस्याएँ हो सकती हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि आपके घर में नॉर्थ ईस्ट और साउथ वेस्ट बैलेंस रहे, यहाँ पे कोई वास्तु दोष नहीं होना चाहिए। शरीर में शारीरिक दोष पित्त बढ़ता है जब घर में जल तत्व और अग्नि तत्व असंतुलित होते हैं, यानी कि नॉर्थ ईस्ट और साउथ ईस्ट में वास्तु दोष उत्पन्न होता है। और पित्त दोष का अगर हम बात करें तो उसके लक्षण हैं कब्ज, अपच, एसिडिटी, पसीना आना, ज़्यादा थकान लगना, स्किन एलर्जी, लीवर की प्रॉब्लम्स और डायबिटीज। वात शारीरिक दोष की बात करें तो यह बढ़ता है जब घर में वायव्य कोण और आकाश तत्व असंतुलित होता है, यानी ब्रह्मस्थान और नॉर्थ वेस्ट में अगर वास्तु दोष है तो शरीर में वात दोष उत्पन्न होता है। और इसके कुछ लक्षण आप देखिए, वेट लॉस, कब्ज, गैस, अस्थमा, मसल में प्रॉब्लम, रेस्टलेसनेस, बेचैनी, dizziness, back pain, paralysis, arthritis. तो शरीर के तीन शारीरिक दोष और इनका संबंध किन दिशाओं से है और किन दिशाओं के असंतुलित होने से ये दोष बढ़ते हैं, जो आज जानकारी दी गई है उसके अनुसार अपने शरीर में जो आपकी प्रवृत्ति है उसके अनुसार उन दिशाओं को देखें, समझें और उनको संतुलित करें।